हेलो, मेरा नाम है आनंद और आपका स्वागत है Moongfali Talkies के kissaseries में, जहां हम बातें करते हैं बॉलीवुड के फिल्मी किस्सों की।
हम जवान हैं, अपनी जान हजार बार दांव पर लगा सकते हैं, लेकिन सिर्फ देश के लिए। तुम्हारे जैसे देश बेचने वालों के लिए हरगिज़ नहीं। सो काली, नो डील।
सात सितंबर को रिलीज हुई अपनी फिल्म jawan से जवां दिलों में एक बार फिर अपनी परमानेंट जगह बनाने वाले शाहरुख खान आजकल खासा चर्चा में बने हुए हैं। इस बार बात सिर्फ उनके फिल्म के म्यूजिक, उनके स्टाइल, एवरग्रीन रोमांस या फिल्म कलेक्शन के बड़े फिगर की नहीं है, बल्कि बात इस बार इन सब के अलावा और महत्वपूर्ण चीज़ों की है। पहली, इस फिल्म का सब्जेक्ट। जिस तरह का सब्जेक्ट शाहरुख खान ने jawan मूवी में दिखाया है, उस तरह का सब्जेक्ट उन्होंने पहली बार चूज किया है। वो एक बार फिर सालों बाद नेगेटिव कैरेक्टर में नजर आए हैं, वो भी बॉल्ड लुक में।
जब मैं विलन बनता हूं ना, तो मेरे सामने कोई भी हीरो टिक नहीं सकता।
बेकरार करके हमें यूं न जाइए, आपको हमारी कसम लौट आइए।
उनके इसी विलन वाले किरदार को देखकर मुझे शाहरुख खान का एक पुराना किस्सा याद आ गया। सोचा क्यों ना इसे आप सबके साथ साझा किया जाए। बात दरअसल 1990 के दशक की है, जब भारत में पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी और मोदी साहब से जस्ट पहले प्रधानमंत्री रहे डॉक्टर मनमोहन सिंह उनकी सरकार में फाइनेंस मिनिस्टर थे। एक तरफ सरकार देश में लगातार बढ़ती जा रही पैसे की तंगी के कारण परेशान थी और शहरी जनता विदेशी फिल्मों को देखकर Entertainment के नए फ्लेवर का स्वाद चखने को बेताब नजर आ रही थी। इसी बीच बादशाह और रेस जैसी सुपरहिट फिल्में देने वाले अपनी डायरेक्टोरियल जोड़ी के लिए मशहूर डायरेक्टर अब्बास मस्तान ने अपनी एक नई फिल्म बाजीगर की शुरुआत की, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज़ हुई एक American film a kiss before dying का रीमेक थी। दरअसल जितनी इंटरेस्टिंग बाजीगर मूवी है, उतनी ही इंटरेस्टिंग उसके बनने की कहानी है। इस फिल्म के बनने की कहानी की शुरुआत उस दौर में महेश भट्ट कैंप के हीरो रहे दीपक तिजोरी से होती है। दीपक तिजोरी ही वो पहले शख्स थे जिनके दिमाग में सबसे पहले इस American film a kiss before dying को देखकर उसका रीमेक बनाने का ख्याल आया था। अपने इसी ख्याल को हकीकत में बदलने के लिए उन्होंने सबसे पहले अब्बास मस्तान को a kiss before dying film देखने की सलाह दी और इसे हिंदी में बनाने के लिए विचार करने को कहा। ये वो दौर था जब दीपक तिजोरी का करियर बढ़िया चल रहा था। दीपक ने अब्बास मस्तान से इस फिल्म में खुद को एज अ लीड रोल देने के लिए कहा। अब्बास मस्तान भी इस बात पर राजी हुए, यानी फिल्म के लिए सब्जेक्ट का चुनाव पूरा हो चुका था और एक्टर व डायरेक्टर भी लगभग लगभग तय थे। और सबसे बड़ी बात कि डायरेक्टर और एक्टर दोनों एक साथ काम करने के लिए राजी थे। अब ज़रूरत थी सिर्फ एक फिल्म प्रोड्यूसर की जो इस फिल्म में पैसा लगा सके। इसी खोज को पूरा करते हुए दीपक तिजोरी और डायरेक्टर अब्बास मस्तान दोनों ने अपने अपने घोड़े दौड़ाने शुरू कर दिए। इसी उत्साह में दीपक तिजोरी उस वक्त के नामी प्रोड्यूसर रहे पहलाज निहलानी के पास पहुंचे, जहां उन्होंने पहलाज निहलानी को भी सबसे पहले a kiss before dying film दिखाई और फिर इस फिल्म के हिंदी रीमेक को प्रोड्यूस करने के लिए कहा। मज़े की बात यह है कि पहलाज निहलानी को a kiss before dying film बहुत पसंद आई और वह इस फिल्म को प्रोड्यूस करने के लिए राज़ी हो गए। क्योंकि दीपक तिजोरी भट्ट कैंप के एक्टर थे, इसलिए वह चाहते थे कि फिल्म में महेश भट्ट की बेटी पूजा भट्ट को भी लिया जाए। पहलाज ने दीपक की इस बात के लिए भी एग्री कर लिया। फिल्म का सब्जेक्ट दमदार था और लोगों की एंटरटेनमेंट की ज़रूरत को पूरा करने वाला था, इसलिए एक तरफ पहलाज निहलानी, दूसरी तरफ अब्बास मस्तान और तीसरी तरफ दीपक तिजोरी, तीनों ही इसकी सक्सेस को कैश कराने की फिराक में लग गए थे। लेकिन असल में इसकी सक्सेस का स्वाद कौन चखने वाला था, ये सिर्फ डेस्टिनी पर निर्भर करता था। सब कुछ ठीक था, लेकिन बात डायरेक्टर के सिलेक्शन पर आकर अटक गई, क्योंकि पहलाज निहलानी ऑलरेडी एक एस्टैब्लिश्ड प्रोड्यूसर थे, इसलिए वह चाहते थे कि इस फिल्म को अपने किसी जानकार डायरेक्टर से डायरेक्ट करवाएं। लेकिन दीपक तिजोरी ने जब उन्हें बताया कि अब्बास मस्तान ऑलरेडी इस फिल्म के हिंदी रीमेक पर काम करने में इंटरेस्टेड हैं, वो भी बतौर हीरो दीपक तिजोरी के साथ, तो ना चाहते हुए भी उन्होंने अब्बास मस्तान को एज अ डायरेक्टर साइन करने का मन बना लिया। इसी सिलसिले में वो अब्बास मस्तान से मीटिंग करने उनके ऑफिस गए, लेकिन इस मीटिंग में अब्बास मस्तान ने जो खबर पहलाज निहलानी को सुनाई, वह सुनकर पहलाज दंग रह गए। उन्होंने वहां अब्बास मस्तान के ऑफिस में तो इस बात पर कोई रिएक्शन नहीं दिया, लेकिन जैसे ही वो अपने ऑफिस पहुंचे, वहां आकर उन्होंने सबसे पहले दीपक तिजोरी को फ़ोन किया और उन्हें जल्द से जल्द अपने ऑफिस आने को कहा। जैसे ही दीपक तिजोरी पहलाज के ऑफिस पहुंचे, वैसे ही वह भी इस खबर को पाकर दंग रह गए। खबर ये थी कि अब्बास मस्तान इस फिल्म के हिंदी रीमेक के लिए तो इंटरेस्टेड थे, लेकिन वो इस फिल्म के लीड रोल के लिए किसी और को फाइनल कर चुके थे। यह सिचुएशन सबसे क्रिटिकल दीपक तिजोरी के लिए थी, क्योंकि सोने का अंडा देने वाली मुर्गी उनके हाथ तो आई थी, लेकिन अंडा दिए बिना ही फिलहाल वो मुर्गी अब्बास मस्तान के हाथों में चली गई थी और उस मुर्गी के सोने के अंडे का ऑमलेट का स्वाद कोई और लेने जा रहा था। क्योंकि पहलाज निहलानी उस समय बहुत बड़े प्रोड्यूसर थे, इसलिए इस सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए वह बखूबी जानते थे। उन्होंने दीपक तिजोरी को एक सुझाव दिया क्यों ना वो और दीपक तिजोरी मिलकर किसी और डायरेक्टर के साथ इस फिल्म का हिंदी रीमेक बनाकर अब्बास मस्तान से पहले रिलीज कर दें। उस समय इस सिचुएशन के हिसाब से यह एक अच्छा आइडिया हो सकता था, लेकिन क्योंकि दीपक तिजोरी उस प्रवृत्ति के इंसान नहीं थे, इसलिए उन्हें एथिकली ऐसा करना सही नहीं लगा। हालांकि इस आइडिया पर विचार करने के लिए उन्होंने पहलाज जी से थोड़ा समय मांगा और इसी बीच वह अपने बेहद ही विश्वसनीय जानकार से मिले और उन्हें पूरी सिचुएशन और पहलाज जी का ऑफर भी बताया और उनसे पूछा कि ऐसे हालत में उनको क्या करना चाहिए। दीपक के विश्वसनीय जानकार ने उन्हें सलाह दी कि उन्हें पहलाज के द्वारा मिले ऑफर और जल्द से जल्द फिल्म बनाकर रिलीज़ करने वाले आइडिया के बारे में अब्बास मस्तान को बताना चाहिए। हो सकता है कि वह इस बात से घबराकर दीपक तिजोरी के साथ इस फिल्म को करने में इंटरेस्टेड हो जाएं। उनकी एडवाइस के अकॉर्डिंग दीपक तिजोरी ने इस बाबत अब्बास मस्तान से मीटिंग की और उन्हें सारी सिचुएशन बताई, लेकिन जैसी उम्मीद उन्हें थी वैसा कुछ भी नहीं हुआ। अब्बास मस्तान ने बड़ी ही पोलाइटली दीपक तिजोरी से माफ़ी मांगी और कहा कि इस बार तो गलती हो गई क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी किसी और को इस फिल्म के लिए साइन कर लिया है, लेकिन वह दीपक से प्रॉमिस करते हैं कि अगला प्रोजेक्ट उन्हीं के साथ करेंगे। उस समय दीपक तिजोरी को बुरा तो ज़रूर लगा होगा, क्योंकि असल में इस फिल्म का हिंदी रीमेक बनाने का आइडिया अब्बास मस्तान को उन्होंने ही दिया था। फिर भी उन्होंने अब्बास मस्तान के प्रॉमिस पर भरोसा किया। हालांकि यह प्रॉमिस पूरी तरह फिल्मी था, यानी अब्बास मस्तान का वो नेक्स्ट प्रोजेक्ट कभी बना ही नहीं जिसमें दीपक तिजोरी को बतौर लीड हीरो लिया गया हो। अब्बास मस्तान को अ किस बिफोर डाइंग के हिंदी रीमेक से बहुत उम्मीदें थी, इसलिए वह चाहते थे कि इस फिल्म के लिए वह किसी मैचो लुक के एक्टर को साइन करें। इसलिए उन्होंने सबसे पहले इस फिल्म के लिए अक्षय कुमार को अपनी पसंद बनाया। लेकिन उस वक्त अक्षय कुमार अपनी डेब्यू फिल्म सौगंध की शूटिंग कर रहे थे, जिसके कारण उनके पास समय का अभाव था। साथ ही अक्षय कुमार अपने करियर की शुरुआत में ही एंटी हीरो वाली फिल्म करना ही नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने इस फिल्म को करने के लिए साफ मना कर दिया। अब्बास मस्तान ने अक्षय कुमार के बाद सेकंड चॉइस पर अनिल कपूर को रखा, लेकिन उन्होंने भी इस फिल्म को करने से मना कर दिया, क्योंकि जिस तरह की फिल्में वह करते थे वो या तो रोमांटिक होती थी या फैमिली drama, जबकि यह एंटी हीरो वाली फिल्म थी, इसलिए इस फिल्म में काम करके अनिल कपूर अपने करियर का रिस्क नहीं लेना चाहते थे। अपनी थर्ड चॉइस पर अब्बास मस्तान ने यह फिल्म आमिर खान को ऑफर की, लेकिन क्योंकि आमिर खान उस वक्त कयामत से कयामत तक जैसी लव स्टोरी फिल्म में सॉफ्ट चॉकलेटी लुक से पब्लिक में एक अलग पहचान बना चुके थे, इसलिए इस समय इस टाइप की एंटी हीरो वाली फिल्म के साथ वह कोई एक्सपेरिमेंट करने में इंटरेस्टेड नहीं थे, इसलिए उन्होंने भी अब्बास मस्तान की इस फिल्म को करने के लिए मना कर दिया। अक्षय कुमार, अनिल कपूर और आमिर खान से मिले रिस्पॉन्स के बाद अब्बास मस्तान को यह बात तो समझ आ चुकी थी कि कोई भी इस्टेब्लिश्ड हीरो इस फिल्म के एंटी हीरो के कैरेक्टर को करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं है। इसीलिए उन्होंने अब किसी नए चेहरे की तलाश शुरू की जिसने अभी तक कोई भी फिल्म ना की हो, और उनकी तलाश सलमान खान के भाई अरबाज खान पर जाकर ख़त्म हुई। अरबाज खान ने उस वक्त तक कोई भी फिल्म नहीं की थी, लेकिन वह भी एक एंटी हीरो वाली फिल्म के साथ अपना डेब्यू नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने भी इस फिल्म को करने से मना कर दिया। हालांकि बाद में अरबाज खान ने अब्बास मस्तान की ही फिल्म दरार से डेब्यू किया, जिसमें उनका किरदार पूरी तरह नेगेटिव था। जब अरबाज खान के साथ भी बात नहीं बनी तो अब्बास मस्तान ने यह फिल्म सलमान खान को ऑफर की। सलमान खान को इस फिल्म की कहानी पसंद भी आई थी, लेकिन जब अब्बास मस्तान इस फिल्म की कहानी सलमान खान को सुना रहे थे तो उस वक्त उनके पिता और शोले, मिस्टर इंडिया और डॉन जैसी आइकॉनिक फिल्मों के राइटर रहे सलीम खान साहब भी इस फिल्म की स्टोरी सुन रहे थे। सलीम खान ने इस फिल्म की कहानी सुनने के बाद अब्बास मस्तान को सजेस्ट किया कि यह कहानी अच्छी है, लेकिन अगर इसमें माँ का एंगल ऐड कर दिया जाए तो यह कहानी और अच्छी हो जाएगी, तब सलमान खान इसमें काम कर सकेंगे। अब्बास मस्तान को उस वक्त सलीम खान के द्वारा दिया गया ये सुझाव बिल्कुल पसंद नहीं आया और वो वहां से उठकर चले गए। ये फिल्म सलमान खान के साथ तो नहीं बन पाई, पर सलीम खान की सलाह को बाद में माना गया और बाजीगर फिल्म में मां का एक अलग एंगल लिखा गया जो कि फिल्म को खास बनाने में काफ़ी मददगार साबित हुआ। अब्बास मस्तान ने इस सुझाव के लिए सलीम खान को फ़ोन करके उनका शुक्रिया अदा किया था, जिसका जिक्र एक बार खुद सलमान खान ने द कपिल शर्मा शो में भी किया था। उस दौर के लगभग सभी अच्छे एक्टर से बात करने के बाद अब्बास मस्तान ने यह फिल्म शाहरुख खान को ऑफर की। शाहरुख खान, जिनके करियर की बाजीगर दूसरी फिल्म थी और बतौर लीड एक्टर यह उनकी पहली फिल्म थी। जिस फिल्म को करने से इंडस्ट्री के सभी धुरंधर हिचकिचा रहे थे, उस फिल्म के एंटी हीरो की इमेज ने शाहरुख खान के बॉलीवुड इंडस्ट्री के बादशाह बनने की नींव रखी। बाजीगर फिल्म 1993 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक है। उस वक्त बतौर लीड एक्टर पहली फिल्म होने के बावजूद भी 1993 की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्मों की लिस्ट में चौथे नंबर पे थी बाजीगर। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि बाजीगर मूवी के बाद शाहरुख खान को फिल्म इंडस्ट्री में अलग पहचान मिली थी। बाजीगर में एंटी हीरो के कैरेक्टर के बाद शाहरुख खान को और भी कई फिल्मों में ऑफर आने लगे थे। फिल्म इंडस्ट्री में अब शाहरुख खान बतौर लीड एक्टर के तौर पर देखे जाने लगे थे। अपने करियर के शुरुआत में ही शाहरुख ने अपनी एक्टिंग से दर्शकों को अपना दीवाना बना लिया था। जब मैंने jawan में शाहरुख खान का नेगेटिव कैरेक्टर देखा तो मैं वापस 1993 के उस बाजीगर वाले दौर में चला गया जहां एंटी हीरो बनने से सभी घबरा रहे थे, लेकिन शाहरुख ने इस कैरेक्टर पर दांव लिया और बाजीगर के बादशाह बनने तक के सफ़र की शुरुआत की। इतिहास का यही करिश्मा एक बार फिर उन्होंने अपने नेगेटिव लुक के जरिए दोहराने की कोशिश की है और उनकी jawan मूवी को ग्लोबली मिल रही सक्सेस को देखते हुए हम कह सकते हैं कि वो एक बार फिर इसमें सफल भी रहे हैं। आज के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर किसी एक नए kisse के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए शुक्रिया। अगर आप भी इस तरह के अनसुने किस्सों को सुनना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर एपिसोड अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर सकते हैं। आपका लाइक हमें बेहतर बनने के लिए मोटिवेट करता है। या आप अपनी पसंद का कोई प्रोग्राम चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता भी सकते हैं या आप हमें मेल भी कर सकते हैं।